हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल VeerBuildhouse में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं plinth beam के ऊपर कि ब्रिक वर्क नीचे हमें करना चाहिए नहीं करना चाहिए, कौन सी कंडीशन में करना चाहिए, plinth beam हम क्यों देते हैं, टाई बीम क्या है और इसके क्या-क्या काम है, मतलब किस तरह से ये वर्क करेगा हमारे घर के लिए। हाउस कंस्ट्रक्शन का यानी कि kam paise me ghar banaye सीरीज़ का ये पंद्रहवें नंबर का वीडियो, फिफ्टीन नंबर का, इससे पहले चौदह वीडियो ऑलरेडी आ चुके हैं, वो नहीं देखें तो देख लें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा। देखिए, अगर मान लीजिए हम अपना घर बना रहे हैं तो उसमें हमें एक जगह कन्फ्यूज़न होता है, एक तो plinth beam, plinth beam के बाद टाई बीम, और एक हम जो बात करते हैं वो जो नीचे से ही हम बीम डाल देते हैं। कुछ जगह आपने देखे होंगे ऊपर से बीम डालते हैं, plinth beam की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि ये बीम जो हैं, किसी ने, आप जब भी अगर घर बनाते हैं तो आप किसी ऐसे व्यक्ति का घर देखते हैं जिसका ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन चल रहा है, वहाँ पर नीचे दिया जाता है plinth beam, किसी कंडीशन में ऊपर दिया जाता है और कहीं ब्रिक वर्क दिया जाता है, कहीं नहीं दिया जाता। देखिए, अगर मान लीजिए आपका घर बन रहा है, अब होता क्या है यहाँ पर कि अगर आपका जो रोड लेवल है, रोड लेवल यानी कि आपका जीरो है, ठीक है, और वहाँ से आपका घर जो है वो भी जीरो लेवल पर है, यानी कि एक समान जगह पर है। इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, अब रोड अगले चार साल पाँच साल में जब भी बनेगी तो वो थोड़ी सी हाइट पर ही आएगी। अगर आप plinth beam जो है आप ज़मीन से दे देते हैं तो यहाँ पर आपका जो लेवल है यानी कि आपका जो फ्लोर लेवल है वो वहाँ तक रहेगा, ये मान के चलिए आप। तो इस कंडीशन में घर में पानी भरा सकता है, आपको बाद में क्या है कि फिर हाइट वगैरह के लिए दिक्कत आएगी, तो आपको नीचे ब्रिक वर्क करना होता है। ब्रिक वर्क कौन सी कंडीशन में करना होता है, आप देखिए, मान लीजिए आपका जो फुटिंग आया, फुटिंग के बाद आप डेढ़ से दो फीट आपके ऊपर हाइट रख रहे हैं आप घर की, जिससे कि इन फ्यूचर आपके आजू बाजू का पानी ना आए वहाँ पर और रोड लेवल भी बढ़े तो आपके घर में कोई दिक्कत ना आए। तो अब आप जो plinth beam डालेंगे या टाई बीम डालेंगे वो आप कहाँ पर डालेंगे, दो फीट ऊपर हाइट से। देखिए, एक चीज़ और यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूँ आपको कि plinth beam जो है सभी लोग अपने अपने स्ट्रक्चर इंजीनियर जो हैं अपने अपने हिसाब से डालते हैं, वो कंडीशंस को देखते हुए डालते हैं और उसकी रिक्वायरमेंट है या नहीं उसके अकॉर्डिंग ही डालते हैं। तो आप ये चीज़ बिल्कुल ना सोचिए कि यहाँ पर ऐसा क्यों है और यहाँ पर ऐसा क्यों है, ये सभी कंडीशंस के हिसाब से डिपेंड करेगा। अब जब मान लीजिए डेढ़ से दो फीट आपकी ऊपर है plinth beam, तो नीचे आपको क्या करना होगा, ब्रिक वर्क करना होगा। ब्रिक वर्क के लिए आप एक चीज़ कीजिए कि brickwork 9 इंच का ही रखें आप, उससे कम बिल्कुल भी ना करें। अगर कोई करता भी है तो वो गलत है। तो brickwork आपको 9 इंच की रखना है और उसके बाद Plinth Beam आउटर पर तो आपको करना ही करना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन बीच में भी अगर आपको कहीं ऐसे लगता है कि यहाँ पर ज़रूरी नहीं है तो छोड़ सकते हैं, लेकिन आप फिर भी एक बार कंसल्ट करें। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कॉन्ट्रैक्टर अगर आपको कुछ बताते हैं उसके अनुसार भी आप गलतियाँ कर देते हैं और बहुत सारी जगह आप गलतियाँ कर देते हैं और बाद में सुधार के काम हो नहीं पाते उसमें। इन चीज़ों से बचें। स्ट्रक्चर इंजीनियर की आप सलाह लें, आप आर्किटेक्ट की सलाह लें, इंजीनियर से परामर्श लें, मतलब आपका जो वर्क है वो अच्छा होना चाहिए। इसके लिए आपको ये चीज़ तो करना ही होगा। अब बात करते हैं हम कि जब पीसीसी हम Plinth Beam डालते हैं, क्यों डालते हैं? लोड जो है हमारा अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। इसके बारे में बहुत पहले वीडियो में बता चुका हूं आपको, बहुत सारे वीडियो इस पर अवेलेबल भी है। देखिए, अब आप जब डायरेक्ट ग्राउंड लेवल पर ही आप चाहते हैं कि मैं यहाँ पर Plinth Beam डाल दूँ, डाल सकते हैं आप। अगर मान लीजिए आपका खुद का जो बन रहा है घर वो डायरेक्ट हाइट पर है, तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है, पीसीसी डालना है। पीसीसी पर मैं इससे पहले वीडियो में बता चुका हूँ क्या रेशो रखना चाहिए। आप 1 3 6 रख सकते हैं, 1 4 8 रख सकते हैं आप। एक मैं सामान्यतः आपको अभी बता देता हूँ, बाकी वो वीडियो भी आप देख सकते हैं पीसीसी का। तो यहाँ पर क्या होगा कि आप फुटिंग पर आपका अच्छे से बन चुका है, उसके बाद आप थोड़ा सा वहाँ पर फिर से खुदाई कर लें। खुदाई करने के बाद फिर आप वहाँ पर हल्का सा dpc डाल दें, डीपी सॉरी वहाँ पर आपको पीसीसी डालना है। और उसके बाद जब आप पीसीसी डाल देते हैं उसके बाद आपको फिर थोड़ा सा brickwork करना है और फिर आपको जितनी भी हाइट लेना है, 1.5 फीट 2 फीट, उसके बाद ही आप फिर वहाँ पर आपकी Plinth Beam या टाई बीम दें। अब कुछ जगह ऐसा होता है कि ज़मीन पर लेने के बाद हम डायरेक्ट ऊपर फिर brickwork कर लेते हैं, तो यहाँ पर हाइट के ऊपर ही डिपेंड करेगा कि आपको हाइट कितनी लेना है आपके घर की, तो ये सारी चीज़ें उस पर ही डिपेंड करेगी। तो एक बार इस पर आप कंसल्ट कर लें। अगर आपको कहीं कोई डाउट होता है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। और बाकी बहुत सारे डिटेल्स में वीडियो बनाया हूँ मैंने, आपको किस तरह से Plinth Beam देना चाहिए, ज़रूरी है नहीं है, ये सारे वीडियो आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। 500 प्लस वीडियो इस चैनल पर, आपने अगर वो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लें आप। आज के लिए इतना ही, नमस्कार। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.